हेलो फ्रेंड्स, वेलकम डू माई योट्यूब चैनल इंडियन क्रोशेट आर्ट जहां पर मैं हर फ्राइडे को आपके लिए एक नए क्रोशेट प्रोजेट का ड्यूटोरियल वीडियो लेकर आती हूँ और आप सभी को स्टेप बाइ स्टेप बनाना सिखाती हूँ तो आज का हमारा जो प्रोजेक्ट है वो है ये ब्यूटीफूल सा पार्टी वेर पॉंचो टॉप जिसकी हल्प से आप किसी भी प्लेन से टीशेट को एकदम एक ही मिनिट में पार्टी वेर टॉप में कनवर्ट कर सकते हैं जिसके उपर इसे पहन कर ये देखिए ये आगे से जितना ब्यूटीफूल लग रहा है पीछी से भी देख लीजिए उतना ही ब्यूटीफूल है बिल्कुल वेसी ही सेम पेटन है जो हमने आगे डाली हुई है इसकी स्लिवस पर भी एक नजर डाल दीजिए ये देखिए ब और लाइक, शेर, कॉमेंट एंड सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चलिए जल्दी से वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं ये ब्यूटीफूल सा पॉंचो बनाना ये यूनिक सा पॉंचो बनाने के लिए हमें जो चाहिए वो सेम ही है मैंने यहाँ पर केबल यान लिया है आप कोई सा भी थ्रेड ले सकते हैं और उसी थ्रेड के अकोर्डिंग आपको हुक साइज लेना है यहाँ पर क्यूंकि मैंने केबल यान लिया है तो मैं यहाँ पर कि slip knot लगा लेनी है slip knot लगाने के बाद हमें chain बनानी है जो कि foundation chain बनेगी तो foundation chain हमें जो उसका number है वो रखना है 136 तो यहाँ पर मैं 136 chain बना कर फिर आपको आगे बताऊंगी कि next step हमारा क्या होगा 136 chain बनाने के बाद यहाँ पर हम इस chain को इस तरीके से सीधा सीधा आगे लेते हुए ताकि यह chain जो है वो twist ना हो इसलिए हम इसे इस तरीके से सीधा खीच कर जो first वाली chain है उसके साथ हमें यहाँ पर slip stitch से इसे joint कर लेना है और पूरी ring बना लेनी है यह देखे इस तरीके से slip stitch से हमें यहाँ पर joint कर लेना है अभी हम तीन chain बनाएंगे एक, दो और तीन और same stitch में जहाँ पर हमने यह slip knot लगा कर तीन chain बनाई है उसी stitch में हमें एक double crochet बना लेना है इस तरीके से तो तीन chain को count किया तो यह first वाली stitch में हमने दो double crochet बनाए है अब next जो हमारी chain है उसमें हम एक double crochet बनाएंगे फिर उसकी next वाली में दो double crochet बनाएंगे एक और यह दो यह दिखिए यह जो धागा है वो में इसके अंदर ही छीपाया यह जा रही हूँ साथ ही साथ अब यह दिखिए दो double crochet बनाने के बाद next जो हमारी stitch होगी chain stitch उसमें हमें सिर्फ एक double crochet बनाना है और फिर उसकी next वाली stitch में हमें फिर से दो बनाने है तो हम हर एक बनाएंगे एक stitch में और next वाली में हम दो बनाएंगे इसी तरीके से यह पूरी जो 136 chain हमने बनाई है उसमें हम बनाएं करेंगे तो यह बनाएं फिनिश करने के बाद total हमें 204 double crochet मिलेंगे तो यह जो round है वो पूरा करने के बाद मैं आपसे मिलती हूँ और फिर आगे हम क्या करेंगे वो बताती हूँ यह देखे फ्रेंट्स आखरी वाली chain तक मैंने बुनाई कर ली है अब हमें जो शुरुआत में हमने तीन chain बनाई थी उसकी जो सबसे उपर वाली chain है वहाँ पर हमारा hook डाल कर slip stitch से यह वाले round को इस तरीके से जोइट कर लेना है यह देखे यहाँ पर मैंने कुछ डार्क रंग के धागे का इस्तमाल करके stitch मार कर लगाया है वह मैं आगे आपको बताऊँगी कि मैंने क्यू लगाया है अभी इस वक्त इस चीज को आप इग्नॉर कीजिएगा अब देखिए slip stitch से जोइंट करने के बाद हमें एक, दो और तीन चेन बनानी है और ये देखिए इसे इस तरीके से गुमा लेना है ताकि ये जो तीन चेन है वो हमारी उल्टी सैट पर आ जाएगी ये देखिए इस तरीके से और ये जो हमारी foundation का foundation chain के एक लूप में हमने बनाये थे double crochet एक में एक double crochet और दूसरी वाले stitch में दो double crochet तो वहाँ पर एक लूप अभी भी बचा हुआ है तो उस लूप में हम हमारा crochet डाल कर ये वाला धागा इस तरीके से खीच लेंगे तो ये देखिए यहाँ से धागा हमें basically यहाँ तक लाने के लिए ही हमने ये किया है आप चाहे तो यहाँ पर knot लगा कर धागा काट ले और यहाँ से फिर से attach कर ले वो भी चलेगा ठीके अब देखिए यहाँ पर ये देखिए ये हमारी जो neck की border बनी है उसकी हम aging बनाएंगे तो वो कैसे बनाएंगे मैं आपको बताती हूँ ये देखिए फर्स्टीच में हमने ये धागा joint कर लिया अब हम यही पर एक दो और तीन चेन बनाकर पिकुश्टीच बनाएंगे ये ही वाली स्टीच में तो आप सबको आता ही होगा पिकुश्टीच मेंने आगे भी कई दफा बताई है लेकिन जिनको नहीं आता वो इस तरीके से ये देखिए इस तरीके से फर्स्ट वाली जो हमारी चेन होगी नीचे की उसमें हम इस तरीके से इसे slip stitch से joint कर देंगे तीन chain बना कर अब next तीन stitch में हमें slip stitch लगानी है ये एक फिर ये दो और फिर ये तीन अब एक दो और तीन chain बना कर फिर से ये देखे जो नीचे वाली जो chain है उसमें हम इस तरीके से एको stitch बनाएंगे slip stitch लगाकर फिर से हम slip stitch से 3 stitch बनाएंगे ये देखे एक फिर next वाली में slip stitch 2 फिर next वाली में slip stitch यानिके 3 अभी एक 2 और 3 chain अभी जो नीचे वाली हमारी जो chain है उसमें हम इस तरीके से होग डालकर ये देखिए पिकू बना लेंगे ये देखिए बहुत ही प्यारा और बहुत ही ब्यूटिफुल लगता है ये बहुत ही आसान सा स्टीश है लेकिन बहुत प्यारा लगता है अगेन एक बार देख लीजिए नेक्स्ट तीन स्टीच में हम स्लिप स्टीच लगाएंगे ये दो और ये तीन अभी एक दो और तीन चेन बना कर ये देखिए यही वाली चेन से हम धागा खीच कर स्लिप स्टीच लगा लेंगे तो इस तरीके से ये हमारा विकू स्टीच रेडी हो जाएगा तो ये पूरी हम इसी तरीके से फिनिश करके यहाँ पर नोट लगा कर धागे को काट लेंगे तो उसके बाद यह मैं आपको बताती हूँ पूरा राउंड फिनिश करके के आगे हम कैसे बढ़ेंगे इस टॉप में यह दिखी फ्रेंट से पीकू श्टीच से में मैंने पूरी अंदर की एज ऐसे बाद यह सब्सचे कर लिए और यह बहुत ही प्यारा लग रहा है अब आप देखे मैंने आपसे बताया था किछ निए आपको समझा देथी यहां तक फ्रॉम दिश्टीच तो इस टुटीच यहां पर 70 श्टीचीच है यह फ्रॉंट पॉर्शन होगा same way यहाँ पर यह वाले धागे से लेकर यह वाले धागे तक 70 stitches है तो this is the front and this will be the back अब यहाँ पर हमारे पास side में दोनो 17 stitches जो 70 stitches है उनकी side में हमने दोनो तरफ से 32-32 stitches छोड़ी है जो के हमारी sleeves का portion रहेगा ठीक है तो पहले हम first से count करेंगे, first में हम stitch marker लगाएंगे, फिर जो 17th वाली होगी वहाँ पर stitch marker लगाएंगे, तो first two, last will be 70 stitches, उसके बाद हम 32 stitches छोड़ देंगे जो के हमारी एक side की sleeve बनेगी और उसके बाद 33 में 32 छोड़ कर 33 स्टीच से हम stitch marker लगाएंगे जो हमारी 33 में stitch होगी वो back part का first stitch बनेगी, तो stitch marker वाली stitch हमारी count होगी ठीक है, तो उससे लेकर 17, last वाली जो होगी वो हमारी 17th वाली stitch होगी वो भी count होगी तो first two, last will be 70 stitches here at the back side और फिर automatically अगर हमने यही stitch और यह सब follow किया है कहीं पे भी कुछ गड़बड नहीं हुई है तो last में जो हमारा यह वाली sleeve का portion होगा वो automatically 32 stitches वहाँ पर left होगी ठीक है, तो इस तरीके से यह वाले ring को हम fourth portion में divide करेंगे अब देखिए, यह जो front या back जो भी यह दोनों ही same ही है, वो portion होगा जहाँ पर हमें बुनाई करनी है उसकी बीच की 4 stitches को हमें इस तरीके से mark कर लेना है यह देखिए, यह center वाली most centered fourth stitches है, यानि कि यहाँ से अगर हम count करेंगे, तो यह वाली होगी 34 में फिर बीच वाली दो जो छुटी है, वो होगी 35 और 36, यानि 35 और 36 और यह जो last हमने दूसरा mark कर लगाया है वो होगी हमारी 37 त में stitch, ठीक है तो इस तरीके से बीच में हमें यह जो 4 stitches है, मतलब यह जो 4 stitches में उसमें पहली और आखरी, यानि पहली और चोथी वाली stitch को हमें, पहली जो हम row बनाएंगे, hanging row उसमें use करना है, इसलिए यहाँ पर मैंने इस तरीके से marking किया है, तो जो first वाला mark है, वो उससे में remove करूंगी और उसकी जगा पर यह वाला धागा attach करती हूँ front center की जो चार stitch हमने mark की थी उसका first marker remove करकर वहाँ पर मैंने इस तरीके से धागा attach कर लिया है और फिर मैं यहाँ पर दो chain बना रही हूँ, अब तीसरी वाली chain बनाने से पहले मुझे उससे थोड़ा इस तरीके से लंबा खीच लेना है, यहाँ पर हम एक bubble बनाएंगे, bubble stitch जैसा वो कैसे बनाएंगे, वो मैं आपको सिखाती हूँ, आपको ध्यान से देखना है यह देखिए, जैसे हम chain बनाते हैं, उसी तरीके से पहले तो हमें यह chain का जो loop है, उसे थोड़ा सा ज्यादा लंबा खीज लेना है ठीके, उसके बाद जैसे हम chain बनाते हैं, उसी तरीके से हमें यहाँ पर यह loop निकाल लेना है, ठीके, अब यह देखिए यह जो पीछे वाला portion है उसे पकड़ के रखना है धागा और उसमें हमें यह एक फिर यह दू टीन और चार बार इस तरीके से puff stitch बनानी है और फिर yarn over करके सारे loops में से हमें इसे निकाल के इस तरीके से slip stitch लगा लेनी है तो यह हमारा एक bubble ready हो चुका है उसके बाद हमें एक और दो chain बना कर फिर से यही bubble same size वो ध्यान रखना है और यही bubble को repeat करना है यह देखिए यह इस तरीके से हम chain पहले बड़ी बनाएंगे फिर उसके पीछे वाला जो धागा है उस धागे में हम एक फिर दो फिर तेन और यह चार बार हम इस तरीके से puff बनाएंगे और फिर उसके सारे loops में से इस तरीके से धागा निकाल कर इस तरीके से slip stitch लगा लेंगे और फिर से एक और दो chain बना कर फिर से यही repeat करना है एक बार और देख लीजिए यह देखिए इस तरीके से हम loop को थोड़ा सा extend कर देंगे और फिर यह देखिए यान ओवर करके उसे इस तरीके से chain ही बनाएंगे जिस तरह से हम chain बनाते है उसे तरीके से फिर यह जो पीछे वाला धागा होता है उसमें hook डाल कर इस तरीके से धागा खीचेंगे एक बार फिर यान ओवर किया hook डाल कर फिर से धागा खीचा यह दो बार फिर यह तीन और यह चार बार अब हम इसे इस तरीके से सारे लुप में से निकाल कर slip stitch से joint कर देंगे फिर से दो चिन बनाएंगे और फिर से इसी वाली bubble stitch को repeat करेंगे तो यह वाली जो first row हम बनाएंगे उसमें हम 6 bubble stitches बनाएंगे और क्यूंकि शुरुआत में हमने दो चिन बनाई थी तो आखिर में भी हम दो चिन बना कर यह जो हमारी line है उसे finish करते हैं फिर मिलते हैं यह देखे फ्रेंट्स यह first वाली जो हमारी hanging line है उसमें हमने 6 bubbles बनाए है और आखिर में दो चिन बना कर इस वाली row को हमने finish किया है अब देखिए यह जो दो stitches छोड़कर हमने center की चार जो stitches में हमने आखरी वाली जो marker लगाई थी चौथी वाली stitch में उस वाली stitch में हम इसे slip stitch से attach कर देंगे यह marker को हमें यहाँ से निकाल लेना है और यह जो हमारी bubble वाली line है उसे slip stitch से यह देखिए यहाँ पर हमने attach कर लिया ठीक है तो हुआ क्या बीज की दो stitches छूटी और पहली और चोथी वाली जो बीज की most center उसमें हमें यह hanging line लटका दी है अब हम क्या करेंगे हमारी जो next stitch है उसमें हमें slip stitch लगानी है और फिर उसकी next वाली stitch में भी हमें slip stitch लगा लेनी है उसके बाद एक और दो chain बना कर फिर से bubble stitch बनानी है जैसे हमने first वाली row में बनाई उसी तरीके से यह हम दूसरी line बना रहे है तो यहाँ पर हमें एक bubble stitch increase करना है तो पहली line में हमने 6 bubbles बनाई थे तो दूसरी line में हम 7 bubbles बनाएंगे यह देखे एक बन चुका है फिर से 2 chain and then another bubble ओके तो इस तरीके से हम यह वाली line में 7 bubble बनाएंगे और फिर में आगे बताऊंगे आपको कि हम इसे दूसरी वाली side पर कैसे attach करेंगे यह देखे फ्रेंज यह second row में मैंने total 7 bubbles बनाएंगे यह एक दो तीन चार चे और साथ और फिर आखिर में मैंने फिर से 2 chain बना ली है हमें हर line की शुरुआत और आखिर में 2 chain बनानी है यह नहीं बुलना है ठीक है अब यह देखे यह जो हमारी line है इसे हम यह देखे इसे हम यहाँ पर यह देखे जो first वाली line attach की थी जिस stitch के उपर उसके बाद एक stitch छोड़ देंगे और next वाली stitch में हमें इसे slip stitch से joint कर लेना है यह देखे इस तरीके से यह देखे इस तरीके सामने slip stitch से इसे joint कर लिया है अब हमें next वाली stitch में slip stitch लगा लेनी है क्योंकि हमें हर hanging row के बीच में एक stitch को छोड़ना है तो एक stitch slip stitch लगा लेने के बाद next में slip stitch लगा कर hanging row के शुरुआत करेंगे दो chain के साथ इस तरीके से यह देखे बीच में सिर्फ दो stitches चुटेगी बाकी हर एक row के बीच में एक stitch चुट जाएगी तो यहाँ पर हमने एक slip stitch लगा कर शोड़ दी और next slip stitch लगा कर उसमें शुरू कर दी तो अब क्योंकि हम यह तीसरी row शुरू कर रहे है तो इसमें हमें आठ बबल्स बनाने हैं अगें वन इंक्रीज करना है तो इसी तरीके से हम चौथी पाच्मी छट्थी और सात्वी रो तक एक एक बबल्स टीच को इंक्रीज करते हुए इसी तरीके से इससे एक छोड़ कर यह देखे यहाँ पर हम आठ बबल्स बनाने के बाद फिर दो चेन बनाएंगे आखिर में और यह वाली साइड पर यह देखे यह सामने वाली जो साइड होगी वहाँ पर यह देखे यहाँ से हम एक स्टीच छोड़ कर नेक्स टीच में इसे जोइंट कर लेंगे फिर उसकी next stitch में again slip stitch लगाएंगे फिर again slip stitch लगाकर फिर से bubble row की शुरुआत करेंगे और वो वाली row में हम 9 bubble बनाएंगे ठीके तो इसी तरीके से हम अगर 7 row इसी तरीके से repeat करेंगे तो 7 वी वाली row में हमारे पास 12 bubble होंगे और उसके बाद हमें pattern में थोड़ा सा change करना है वो क्या करना है वो में ये 7 row बनाने के बाद आपसे मिलूंगी और आपको अच्छे से बताऊंगी कि वो change हम क्या करेंगे और किस तरीके से करेंगे ये देखे friends यहाँ पर हमने total 7 hanging rows बना ली है अब हमें 8 वी वाली बनानी है जहाँ पर हमें थोड़ा सा change है डिजाइन में तो वो क्या है मैं आपको बताती हूँ ये देखे यहाँ पर मैंने 7 वी वाली को एक stitch बीच में छोड़ कर चटी वाली के बाद में एक stitch छोड़ी है और फिर 7 वी वाली को slip stitch से attach कर दिया था ठीक है और उसके बाद में मैंने next वाले stitch में slip stitch लगा ले थी और फिर उसके next वाले stitch में slip stitch लगा ले थी तो अब यहाँ से हम 8 वी वाली row की शुरुआत करेंगे तो ज्यादा कुछ नहीं है जैसे हम bubbles बनाते आ रहे हैं इस hanging row में वैसे ही बनाना है लेकिन दो की जगा हमें तीन chain बनानी है हर एक bubble के बीच में तो यह देखे शुरुआत में हम एक, दो और तीन chain बनाएंगे फिर इसे यहाँ पर जो चोथी वाली stitch होगी उसमें हम bubble बनाएंगे इस तरीके से यह देखे यह एक, यह दो, यह तीन और यह चार puff बन गए अब हम इसे अगें सारे loops में से निकाल कर slip stitch लगाएंगे और फिर एक, दो और तीन chain बनाएंगे again we will make a bubble, तो हर दो bubble के बीच में साथ रो तक हमने दो chains बनाई थी लेकिन यह वाली रो में हमें तीन chain बनानी है और हर एक रो में जिस तरीके से हम एक bubble increase करते आ रहे थे उसी तरीके से हमें bubble increase करते जाना है तो यह वाली रो में finish करती हूँ और फिर आपको इसे attach करना एक बार फिर से दिखाती हूँ यह देखे फ्रेंट्स यहाँ पर हमने आठवी वाली रो में जहाँ पर हमने 7 वाली रो में बीच में 2-2 chains बनाई थी उसकी जगा बीच में 3-3 chain बनाई है और 7 वाली रो में हमारे पास 12 bubbles बने थे तो यहाँ पर हमें एक इंक्रीज करना है यह वाली रो में तो हमारे पास यहाँ पर 13 बबल्स हमने बना लिये है अब यह वाली रो को हमें slip stitch से यह देखिए यह वाली साइड पर यह देखिए इस तरीके से हम जिसे अभी तक हमने attach किया था यह देखिए एक stitch छोड़ देनी है यह stitch हम छोड़ देंगे और next वाली जो stitch है यह देखिए यह stitch छोड़ेंगे और next वाली जो stitch है उसमें हमें slip stitch लगा लेनी है तो यह हमारी row यहाँ पर attach हो जाएगी अब next row की शुरुआत करने के लिए हम बीच में एक stitch पर slip stitch लगा लेंगे यह देखिए इस तरीके से हम slip stitch लगाएंगे और फिर again next वाली stitch में जाने के लिए हमें slip stitch लगानी होगी और फिर यहाँ से हम एक दो और तीन chain से शुरुआत करेंगे फिर से bubble बनाएंगे और यह वाली row में हम फिर से एक bubble increase करेंगे यानि के हम 14 bubble बनाएंगे तो इसी तरीके से यही method को follow करते हुए हम यह देखिए यह आठवी row के बाद हमारी आगे की 7 row के बाद यह हमारी अलग pattern से जो हम बना रहे हैं यह दूसरी row है तो इस तरीके से हमें यह दूसरी वाली finish करके 8 और बनानी है तो total जो हमारी बीच की यह जो 7 और total बाकी की 10 यानि total हमें hanging 17 row मिलेगी और जो हमारी आखरी वाली row होगी वो मैं शुरू करने से पहले फिर से आपको एक बार यह method किस तरीके से हम आगे बढ़ाएंगे और कहां पर हमने finish किया वो बताऊंगी तो अभी के लिए इतना ही यह जो hanging row में बता रही हूँ उसे एक bubble के increase के साथ आप अगली और 8 row तक दो रहाएंगे और फिर हम मिलते हैं और आखरी वाली row की making में हम मिलेंगे और फिर से एक बार इसे repeat करके देख लेंगे यह देखे friends मैंने यहाँ पर total 17 hanging lines जो मेरी है वो बना ली है hanging rows अब मैं आखरी वाली यानि 70 वी वाली बना रही हूँ जो 16 वी वाली थी उसमें मैंने टोटल 21 बबल बनाये थे तो यह आखरी वाली जो 70 वी वाली थी है उसमें मैं 22 बबल्स बनाऊंगी ठीक है और यह देखे एकजेट जो हमारा marker था उसके पहले वाली stage पर मैंने इस आखरी वाली row की शुरुआत की है और इसी तरीके से यह वाली side B में exit जो हमारा marker लगा हुआ है उसके पहले वाली stage पर इसे end करूंगी तो जो first और last stage थी जो हमने 17th stage काउंट की थी वो ऐसे ही रहेगी उसमें हम कुछ भी बुनेंगे नहीं ठीक है तो यह आखरी row में हम again same way तीन चेंज से शुरुआत करेंग और फिर यह देखे इस तरीके से एक दो तीन और चार पफ के साथ एक बबल बनाएंगे और फिर से तीन चेंज बनाएंगे और इसी तरीके से repeat करते हुए हम total 22 बबल बनाकर फिर आगे इसे attach करने के time पर मिलते है फ्रेंड्स यह 22 बबल के साथ आखरी वाली hanging row भी finish हो चुकी है अब इसे यहाँ पर जो marker लगा हुआ है उससे जश्ट पहले वाली जो stitch है यह देखे यह वाली जो stitch है उसके साथ मैं slip stitch से इसे joint कर दूँगी यह देखे इस तरीके से और फिर इस तरीके से एक chain लगाऊंगी और इस धागा काट कर इस तरीके से tightly खीज लेंगे और फिर इस धागे को यहाँ पीछे कही भी note लगा कर फिर finishing के साथ हम काट लेंगे वो में बाद में करूंगी तो यह जो हमारा front portion है हमारी देखें hanging rows यह जब हम पहनेंगे तो अच्छे से आपने इंट्रो में देखा ही होगा पहनने के बाद बहुत साइड पर सेम इसी तरीके से यह वाली साइड पर बुनाई करके रेडी करते हैं बाद में हम स्लीव में किस तरीके से इसे बुनेंगे वो में बताऊंगी तो अभी मैं इसके बाद यह portion बना लेती हूँ फिर आपको एक स्लीव बना कर दिखाती हूँ ठीक है यह देखें फ सेम जैसे हमने यहाँ पर शुरुआत की थी सात रोज जो शुरुआती बनाई थी वही हमें यहाँ पर स्लीव में बनानी है ठीक है तो फिर भी आपको मैं दिखाना चाहूँगी तो स्लीव के लिए मैंने क्या किया है यहाँ पर देखें दोनों साइड पर हमने 32 स्लीव के यह देखे, यहाँ पर जो marker लगा हुआ था, वो तो वैसे ही लगा हुआ है, दोनों marker के बीच में हमारे पास 32 stitches है, ठीक है, तो 32 में से हमें center की most four, most four centered stitches है, वो find out करनी है, तो यह देखे, मैंने वो find कर ली है, इधर वाली से यह पंदर भी, और यहाँ से अगर count करेंगे, तो यह 15 वी, ठीक है, बीच में, सोलवी, दोनों सैट से, सोलवी, सोलवी छोड़ दी है, तो center most जो stitches है, उसमें पहली वाली, और आखरी वाली, most center four stitches में, पहली और आखरी वाली को मैंने इस तरीके से मार्क कर लिया है, धागे की help से, आप stitch marker की help भी ले सकते है, ठीक है, अब य उसी जगा पर में, हमारा जो यह धागा है, जिससे हम वर्क कर रहे है, उसे attach करूगी, यह दिखे friends, marker हटा कर मैंने उसी stitch में धागा पूरो लिया है, और नोड लगा लिया, अब हम क्या करेंगे, यहां पर एक slip stitch लगा लेंगे, और फिर एक और दो chain बनाएंगे, थोड़ी daily chain बनानी हमें, एक और यह दो, अब हम bubble stitch बनाएंगे, जैसे हमने अभी तक बनाई है, उसी तरीके से, एक, दो, तीन, और यह चार, ठीक है, अब यान ओवर करके, सारे loops में से एक साथ निकाल कर, इसे इस तरीके से slip stitch से जोइंट कर देना है, फिर से एक और दो chain लेनी है, again we will make a bubble stitch, और यह वाली hanging row में, हम इसी तरीके से 6 bubble stitch बनाएंगे, तो 6 बनाने के बाद, फिर आप से मिलती हूं, और बताती हूं, आगे क्या करेंगे, यह देखिए friends, यहाँ पर हमने 6 bubble stitch बना ली है, और यह देखिए, यहाँ पर आखिर में हमने 2 chain बन ली है, 6 bubble stitch बनाने के बाद, अब हम यह hanging row को, जो हमने 4 stitches center की mark की थी, उसमें जो दूसरी वाली marker थी, उसकी जगा पर हम इस तरीके से slip stitch से attach कर लेंगे, और देन हम यह marker को remove कर देंगे, अब उसकी next वाली जो stitch है, उसमें हम एक slip stitch लगाएंगे, और अगें उसकी भी next वाली stitch में हम एक slip stitch लगाएंगे, this is the same process जो के हमने top में front और back side बुनते हुए की थी शुरुआत में, अब यह देखिए, next row में slip stitch लगाने के बाद, वो वाली रो में हम एक और दो chain बनाएंगे, again we will make a bubble stitch और यह क्योंकि दूसरी रो है, तो इसमें हम एक bubble stitch को increase करेंगे, क्योंकि पहली रो में हमने 6 bubble stitches बनाई थी, तो यह वाली रो में हम 7 बनाएंगे, और आखिर में 2 chain बनाकर उसे वो वाली side पर joint करेंगे, तो 7 bubble stitches बनाने के बाद 2 chain बनाती हूँ और फिर आपको आगे दिखाती हूँ, यह देखिए फ्रेंज, यह next जो second वाली hanging row है, उसमें मैंने 7 bubble stitch बनाकर आखिर में 2 chain बना ली है, अब इसे हम यह वाली side पर एक stitch छोड़ देंगे, इसे हम इस तरह के से गुमा लेंगे, और यह देखिए, यह देखिए, यहाँ पर हमने first वाली रो की शुरुरायत की थी तो उसके next हम एक stitch को छोड़ देंगे और उसकी next वाली stitch में हम यह वाली दूसरी रो को attach कर देंगे with the help of slip stitch अब क्योंकि हमें again एक slip stitch लेनी होगी क्योंकि बीच में हमें एक stitch छोड़नी है तीसरी रो शुरू करने से पहले तो यह एक slip stitch ली जो stitch हम छोड़ देंगे और क्योंकि next वाली रो से हमें next row यानि third row की शुरुआत करनी है तो again एक slip stitch लेकर next row में जंप करेंगे और यहाँ पर हम third row की शुरुआत करेंगे with two chains and a bubble stitch one two three and four time make a puff with a slip stitch and again one and two chain again extend the stitch and make a puff like this one two three and four okay yarn over go through all the loops and slip stitch तो इस तरीके से हम again दो chain बना कर इसी process को repeat करते हुए क्योंकि यह तीसरी row है तो यहाँ पर हम nine puff stitch nine bubble stitch बनाएंगे और अगली वाली साइड एक stitch छोड़कर उसे अटेच कर देंगे अगेन दो slip stitch लेकर फिर से next row की शुरुआत करेंगे तो इसी तरीके से हमें sleeve में total 7 row बनानी है तो 7 row बनाने के बाद आपको sleeve का final look दिखाती है sorry friends बोलने में थोड़ा लोचा पड़ गया बलके यहाँ जो third वाली row है उसमें हमें nine नहीं बलके eight bubbles बनाने है तो sorry for that mistake अभी हम eight bubble बनाएंगे और तिसरी row को finish करेंगे दो chain लेकर और बाकी की सारी row बनाकर आखिर में पूरी sleeve रड़ी करके फिर मिलते है यह देखिए friends यह साथ hanging lines के साथ हमने एक sleeve पूरी कर ली है अब इसी तरीके से हम देखिए यह सामने वाली side पर दूसरी sleeve बना लेंगे और फिर हम इसका final look reveal करेंगे ठीक है तो मैं दूसरी sleeve बना कर फिर end में आपसे मिलते हूँ so friends यह हमारा poncho बनकर ready हो चुका है बहुत ही प्यारा लग रहा है I hope कि आपको वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा तो चलिए फिर next वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए बाबाई